आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office rd scheme में सिर्फ पाँच साल में मिलेंगे 7,13,658 का रिटर्न, इतना पैसा जमा पर। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सरकार अपने नागरिकों को लाभ पहुंचाने के लिए कई योजनाएं चलाती है, जिनमें से कुछ योजनाएं Post Office के माध्यम से भी संचालित होती हैं। Post Office की तरफ से कई स्मॉल सेविंग्स स्कीम्स उपलब्ध हैं। आज हम आपको post office recurring deposit scheme के बारे में जानकारी देंगे, जिसमें आप हर महीने अपनी कमाई से कुछ पैसे बचाकर निवेश कर सकते हैं। Post office rd scheme में आपको ब्याज दर किसी बैंक की rd scheme से अधिक मिलती है और यह ब्याज दर समय-समय पर सरकार द्वारा बदलती रहती है। इस स्कीम की जमा अवधि पाँच साल की होती है और वर्तमान में इस पर ब्याज दर छह दशमलव सात परसेंट है। तो चलिए जानते हैं कि इस स्कीम में अलग-अलग राशि जमा करने पर पाँच साल बाद आपको कितना रिटर्न मिलेगा। निवेश पर मिलेगा इतना रिटर्न। देश में रहने वाला कोई भी नागरिक इस recurring deposit rd scheme में अपना खाता खुलवा सकता है। इसके लिए आप नज़दीकी किसी भी डाकघर में जाकर आवेदन कर सकते हैं। rd account खुलवाने के बाद आप अपनी ज़रूरत के अनुसार हर महीने राशि जमा कर सकते हैं। इस स्कीम में निवेश की शुरुआत आप महज एक सौ रुपये प्रति माह से कर सकते हैं और इसमें अधिकतम निवेश की कोई सीमा नहीं है। अगर आप हर महीने एक निश्चित राशि जमा करते हैं तो पाँच साल में अच्छा खासा फंड जमा कर सकते हैं। आइए हम आपको एक उदाहरण के माध्यम से बताते हैं कि कितनी राशि जमा करने पर आपको पाँच साल बाद कितना रिटर्न मिलेगा। यह उदाहरण स्क्रीन पर देखा जा सकता है। समय से पहले बंद कर सकते हैं खाता। Post office recurring deposit account पर मिलने वाली ब्याज दर पूरे पाँच साल के लिए लागू रहती है। अगर कोई व्यक्ति इस स्कीम में निवेश करना चाहता है तो उसका भारतीय नागरिक होना जरूरी है। इसके अलावा अगर आपको पैसों की आवश्यकता हो तो post office rd खाते के खिलाफ लोन की सुविधा भी प्रदान करता है। यदि आप मैच्योरिटी से पहले अपना rd account बंद करना चाहते हैं तो यह सुविधा भी आपको दी जाती है। हालांकि इसके लिए Post Office कुछ शर्तें लागू करता है। आप rd खाता तीन साल के बाद ही बंद कर सकते हैं। यदि आप इस दौरान खाते को बंद करते हैं तो ब्याज दर में कमी हो सकती है, लेकिन आपकी जमा राशि पूरी तरह सुरक्षित रहती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर जरूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।